दोस्तों, आप सभी के एक बार फिर से LONGTERMSHARESLTS में स्वागत है। आज जो हम आपके समक्ष पांच कंपनियां या उन कंपनियों के स्टॉक्स जो रखेंगे, उनके पीछे बताने का मकसद ये है कि वो जो पांचों स्टॉक्स होंगे अलग-अलग मार्केट कैप की कंपनियां होंगी। जैसे कि स्मॉल कैप की भी होंगी, मिड कैप की भी होंगी, लार्ज कैप की भी होंगी। वो मिली-जुली इसलिए हम चुन रहे हैं ताकि हमें दोनों तरीके से हमें सुरक्षा मिले। क्या होता है शेयर बाजार में किसी प्रकार की जो भी आपकी मूलधन राशि है, जो भी आपका कैपिटल है, वहां पे गारंटी नहीं होती है। बट अगर देखें जो आज स्टॉक्स हम बताने वाले हैं, अगर मार्केट गिरती है तो जो लार्ज कैप की कंपनियां हैं वो डिफेंसिव हो जाती हैं और मिड कैप या स्मॉल कैप की कंपनियां उसी प्रपोर्शन में काफ़ी अच्छी खासी करेक्ट हो जाती हैं। उसी प्रकार से जब मार्केट ऊपर की ओर भागता है तो लार्ज कैप की अपनी एक स्पीड होती है, लेकिन स्मॉल कैप और मिड कैप थोड़ा सा तेजी से भागती हैं। तो इस मकसद के साथ हम आपके समक्ष पांच स्टॉक्स रखने वाले हैं। साथ ही दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले मैं एक और इन्वेस्टमेंट्स के बारे में बताना चाहूंगा, जहां पे इन्वेस्टमेंट करने में आपके 100% कैपिटल की गारंटी मिलेगी। वो है policy bazaar पे कैपिटल गारंटी प्लान के बारे में। इसमें आपकी जो इन्वेस्टमेंट्स होगी वो कैपिटल 100% सेफ रहेगी, यानी कि मार्केट गिरने पर भी आपका पैसा बिल्कुल सेफ रहेगा। कैपिटल गारंटी सोल्यूशन के जरिए आप अपने इन्वेस्टेड प्रीमियम की पॉलिसी पूरी होने के बाद क्लेम कर सकते हैं। आप ये भी सोच रहे होंगे कि इसके और भी क्या फायदे होने वाले हैं, तो आपको मैं बताना चाहूँगा कि इसमें आपकी मार्केट लिंक्ड रिटर्न्स भी मिलेंगे जो कि एफडी और डेट म्यूचुअल फंड से भी ज़्यादा होंगे। यानी आपकी प्रिंसिपल अमाउंट तो बिल्कुल सेफ रहेगी हर प्रकार की सिचुएशन में। उसके साथ ही आपको प्रीमियम पर सेक्शन 80C के तहत टैक्स बेनिफिट भी प्राप्त होंगे। आपका लाइफ टाइम कवर आपके मंथली प्रीमियम का 120 गुना होगा, जो कि पहले दिन से ही शुरू हो जाता है। और साथ ही मैच्योरिटी के बाद भी आपको मैच्योरिटी अमाउंट पर सेक्शन 10D के तहत टैक्स में छूट प्राप्त होगी, जो कि म्यूचुअल फंड्स और एफडी में नहीं होती है। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि अलग-अलग कंपनीज के प्लान दिखाई दे रहे हैं। आपको जो भी सही लगे आप वहां से कोई भी कंपनी का प्लान चूज कर सकते हैं और उसे डायरेक्ट एक्टिवेट कर सकते हैं। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि policy bazaar पे कैपिटल गारंटी प्लान्स के बारे में जानकर आपको काफी अच्छा लगा होगा। तो आप जाके वहां से जो है विजिट करके सारी डिटेल्स जान सकते हैं। हमने लिंक इसका जो है डिस्क्रिप्शन पे दे दिया है। तो यहाँ पे समीर जी का जो है प्रश्न था कि मान लीजिए कि एक लार्ज कैप की कंपनी लेते हैं और एक मिड कैप की कंपनी लेते हैं, एक स्मॉल कैप की कंपनी लेते हैं, तो ये जो स्टॉक्स हैं हमें कितना जो है सीएजीआर दे सकता है 10 साल में। तो देखिए, ये तो डिपेंड करता है कि आपके पास किस प्रकार के स्टॉक्स हैं और उनकी किस प्रकार की परफॉर्मेंस रहने वाली है। तो जो आज हम पांच स्टॉक आपके समक्ष रखने वाले हैं, मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि 25% आपको कंपाउंडिंग का फायदा मिलेगा, सीएजीआर मिलेगा। तो यहाँ पे जैसे कि एग्जांपल के लिए मैं आपको बता ही देता हूँ, जैसे 5 लाख रुपए आपने निवेश किए वन टाइम, मान लीजिए आपका पोर्टफोलियो की आज वैल्यू हो 5 लाख रुपए और आपने बढ़िया स्टॉक चुन के रखे हुए हैं और उन्होंने जो है 25% का जो है सीएजीआर रिटर्न दिया, यानी एनुअलाइज्ड रिटर्न दिया। तो 10 सालों में जो आपकी पूंजी हो जा रही है, यानी आपने पैसा जो है 5 लाख लगाया था, आपको जो गेन मिला वो इकतालीस लाख छप्पन हज़ार छः सौ तेरह, जो टोटल अमाउंट बन जाती है, जो वैल्यू होगी वो होगी छियालीस लाख छप्पन हज़ार छः सौ तेरह, यानी करीब करीब कुछ कम नहीं तो पचास लाख के करीब बन जा रहे हैं 25% सी ए जी आर के हिसाब से। लेकिन अगर और भी कुछ अच्छी कंपनियां रही और भी आपने बीच में और भी पैसा डाला तो हो सकता है कि आपको बहुत बढ़िया गेन मिल जाए, करोड़ तक भी अमाउंट पहुंच सकती है। तो उसी प्रयास में आपके समक्ष हम मिली-जुली कंपनियां तीनों मार्केट कैप की आपके समक्ष रख रहे हैं। जो पहला स्टॉक है, देखिए यहाँ पे लार्ज कैप की कंपनी है अवेन्यू सुपरमार्ट। इसका जो बिजनेस है भारतवर्ष में अभी बहुत चलने वाला, बड़े सलीके से ये धीरे-धीरे स्टोर्स खोलते जा रहे हैं। मैंने पास्ट के कुछ वीडियो में जिक्र किया हुआ है। इनका ऐसा मानना नहीं है कि हम कर्जा लेके बहुत सारी फ्रेंचाइजी खोल दें। जहाँ जहाँ मोस्टली इनके स्टोर्स है या तो वो ख़रीद लेते हैं ज़मीन, इस तरीके से अपनी अपनी ब्रांचेस को ये बढ़ावा दे रहे हैं। जो भी इनको पैसा आता है उसी पैसे से अपने स्टोर्स खोलते जा रहे हैं और बढ़िया ई कॉमर्स के तरीके से अपनी प्रेजेंस भी बना रहे हैं। आप देखेंगे ऑनलाइन भी डिलीवरी अच्छे से हो जाती है, साथ ही साथ अच्छे प्रोडक्ट्स भी आपको डीमार्ट में मिलते ही मिलते हैं आपके आसपास अगर हैं तो। तो अगर देखिए ये कंपनी बढ़िया चलती रहेगी, लंबे समय में बढ़िया रिटर्न बना के, कम से कम आप सोचिए कि 10 वर्षों में 5 टाइम्स तो इस कंपनी से, इस लार्ज कैप कंपनी से आप उम्मीद कर सकते हैं कि ये 5 गुना तो हो ही जाएगी। उसके पीछे कई कारण हैं जो मैं कभी किसी और वीडियो में बताने की कोशिश करूंगा। आज जो स्टॉक प्राइस है 4000 के आसपास है। अभी इसमें गिरावट चल रही है, पूरे भारतीय बाजार में गिरावट चल रही है, थोड़ा सा करेक्शन और भी देखने को मिल सकता है। इसकी जो मार्केट कैप है दो लाख उनसठ हज़ार, यानी कि ढाई लाख करोड़ के आसपास मान के चलिए, 10 की फेस वैल्यू वाला स्टॉक है और 2017 की लिस्टेड कंपनी थी, यानी कि बहुत पुरानी लिस्टेड कंपनी नहीं है कि जैसे बड़ी-बड़ी और भी कंपनियां हैं कि 10-15 साल 20 साल हो गए हों, ऐसा कुछ नहीं है। वैल्यूएशन वाइज चूंकि ऐसी कंपनी है तो इनको थोड़ा सा वैल्यूएशन ज़्यादा ही है। देखिए 112 के प्राइस टू अर्निंग रेशियो पे है। मेजरली होल्डिंग जो है प्रमोटर्स के पास है, दवानी साहब की कंपनी है। प्राइस टू बुक वैल्यू देखिए 17 का है, जो कि अगर देखा जाए वैल्यूएशन वाइज बहुत महंगी है, लेकिन इन कंपनियों में एसआईपी मोड पे लिया जा सकता है। दूसरा जो स्टॉक है वो है एस्ट्रल लिमिटेड। एस्ट्रल लिमिटेड हमने इसलिए चुना कि इसमें आपको दो सेगमेंट मिल जाते हैं। एक तो प्लास्टिक के जो प्रोडक्ट्स हैं, पानी की टंकी, पाइप्स, यूपीवीसी, सीपीवीसी, वो सारा कुछ तो है ही, उसके अलावा ये 30% के आसपास अधेसिव में भी है। तो एक डाइवर्सिफिकेशन भी है कि ये कंपनी, आप देखेंगे अधेसिव कंपनियां बहुत फल फूल रही हैं, छोटी-छोटी कंपनियां होती थी, बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही हैं। अगर देखें इसमें भी जो, अ, प्राइस टू अर्निंग रेशियो है वर्तमान 95 का है, 16 का प्राइस टू बुक वैल्यू है और 40,000 करोड़ के आसपास इसकी मार्केट कैप है। ये भी एक लार्ज कैप की कंपनी है। एक की फेस वैल्यू 2007 की लिस्टेड कंपनी है। इसका जो स्टॉक प्राइस है 2033 का, जबकि 2654 का हाई बना चुका है 52 वीक में। तो ये भी लंबे समय के लिए बहुत ही बढ़िया कंपनी है। मुझे लगता है कि ये भी आपका पैसा 10 वर्षों में 5 टाइम्स कर सकता है। अगला जो स्टॉक है आवास फाइनेंशियर्स, अभी गिरा हुआ है, उसके कई कारण हैं। अब देखिए ब्याज दर तगड़े बढ़े हुए हैं। जब ब्याज दर बढ़ेंगे तो हाउसिंग लोन पे प्रभाव पड़ेगा। अभी एक डेढ़ साल पहले और कोविड के बाद हाउसिंग लोन कितने सस्ते हो गए कि ब्याज दर कितना गिर गया था, तो सोचिए उस समय बहुत लोगों ने लोन लिया होगा, लेकिन अभी फिर से बढ़े हैं तो लेकिन थोड़ा सा भी लोग रुक गए तो उस वजह से इन कंपनियों में थोड़ा सा प्रभाव दिख रहा है। लेकिन ये कंपनी में डाइवर्सिफिकेशन काफ़ी अच्छा है, जैसे कि हाउसिंग फाइनेंस तो है ही, आवास फाइनेंशियल नाम ही है इनका। एक मध्यम वर्गीय छोटे शहरों में, छोटे गांव में, कस्बों में, ऐसी जगहों पे इनकी अच्छी खासी प्रेजेंस है। उन लोगों के बीच में लोन बांटते हैं जिनके पास अपने प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स नहीं होते, प्रॉपर सैलरीड पर्सन नहीं होते, उनको ये लोन देते हैं। और सिर्फ यही हाउसिंग फाइनेंस ही नहीं, आप देखेंगे माइक्रो लोन्स भी हो गया, बिजनेस लोन्स भी हो गया, कंस्ट्रक्शन लोन्स भी हो गया, दुकान भी खोलना है और भी कुछ लेना है, ग्रुप लोन्स हो गए। तो इस तरीके की जो एनबीएफसी कंपनियां हैं ना, ये मुझे लगता है कि आने वाले समय में 10 साल में करीब 10 टाइम्स हो जाएगी, ऐसा लग रहा है जिस प्रकार से इनका व्यवसाय है। 15,000 करोड़ यानी कि एक मिड कैप मान लीजिए, 15,000 करोड़ के आसपास इसकी मार्केट कैपिटल है। और हमने पिछले 10 सालों में ऐसी बहुत सारी कंपनियां देखी हैं जो आप बजाज फाइनेंस को ही देख लीजिए, लेकिन बजाज फाइनेंस का थोड़ा सा बिजनेस मॉडल डिफरेंट है। कंज्यूमर लोन में हर चीज़ का लोन देती है, मोबाइल लोन भी देती है, चावल लोन भी देती है, टायर लोन भी देती है, तो वो दैट इज़ डिफरेंट, लेकिन वो बहुत बड़ी जायंट बन चुकी है। अब देखिए प्राइस टू अर्निंग रेशियो 37 का है, प्राइस टू बुक है 4.93 का, स्टॉक प्राइस 1890 का है। तो गिरावट में आप उल्टा डर जाते हैं, डरने की बजाय अगर ये इसी को आप अपॉर्चुनिटी समझें तो आप यहाँ पे गेम खेल गए। एक लंबे अवधि के जो निवेशक हैं ऐसी जगहों पे ऐसे समय पे गेम खेल जाते हैं, जब अपॉर्चुनिटी आती है तो डर के भाग जाते हैं। देखिए 3340 का 52 वीक हाई है और अभी करीब करीब आधा है, कुछ कम नहीं तो। अगली कंपनी है हैप्पीएस्ट माइंड्स, आईटी सॉफ्टवेयर की बढ़िया कंपनी है। आंख मूंद के इसमें जो है निवेश करते जाइए एसआईपी मोड पे या जैसी आपकी मर्जी। ये भी 10 सालों में ऐसी अपेक्षा कर सकते हैं कि 10 टाइम्स ये भी हमें रिटर्न बना के दे देगा, क्योंकि आप सोचिए कि तीन सवा तीन सौ के आसपास तो हमने जब वीडियो बनाया था फर्स्ट टाइम जब लिस्ट हुई थी, करीब एक सौ साठ पैंसठ के आसपास इसका तो आईपीओ प्राइस था और तेरह सौ साठ, पंद्रह सौ, पंद्रह सोलह सौ तक पहुंच चुकी है, लेकिन 52 वीक में अभी 1360 के आसपास दिखाई दे रहा है। तो जब साल दो साल तीन साल में इतनी बढ़िया परफॉर्मेंस हो गई तो आने वाले समय में तो इन्हीं का फ्यूचर है। आईटी सॉफ्टवेयर की कंपनियां ही जो है सब कुछ चला रही हैं। और छोटी कंपनी चूंकि तो देखिए 66 का प्राइस टू अर्निंग रेशियो है, प्राइस टू बुक है 19 का, 14,000 करोड़ के आसपास इसकी मार्केट कैपिटल है। ये भी एक मिड कैप की कंपनी है। न्यूली लिस्टेड 2020 में इसकी लिस्टिंग हुई थी, तो बढ़िया कंपनी है, बढ़िया फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है। आखिरी अंतिम केमिकल का सेक्टर न छोड़ें, इसलिए हमने एक बढ़िया सबसे छोटी स्मॉल कैप की कंपनी लाए हैं।
2000 करोड़ के आसपास इसकी मार्केट कैपिटल है, 10 की फेस वैल्यू है। 2018 में इसकी लिस्टिंग हुई थी। डाइवर्सिफिकेशन इसमें बहुत अच्छा है कि एक तरफ एरोमा केमिकल्स में है, एक तरफ इनका लुब्रिकेंट्स में भी है, एक तरफ अन्य केमिकल्स में हमने इस पर बिजनेस पर सारी डिटेल्स में चर्चा की हुई है। तो डाइवर्सिफिकेशन इस कंपनी में बहुत ही प्यारा है। अलग अलग फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में भी है, उनके लिए भी केमिकल बनाती है और बहुत अच्छा परफॉर्मर रहा। करीब करीब देखा जाए दो साल में इसने कम से कम दो ढाई सौ रुपये का जब हुआ करता तब हमने इस पर वीडियो बनाया था। आज देखिए दो हज़ार निन्यानवे यानी इक्कीस सौ के आसपास जो है करीब बावन वीक में टच कर चुका है। और अभी फ़िलहाल जो गिरावट आई थी तो काफ़ी अच्छा खासा गिर गया था और वर्तमान समय सत्रह सत्ताईस के आसपास चल रहा है। एक साल में देखिए जहां केमिकल कंपनियां सारी टूटी पड़ी हैं उसमें भी देखिए इकसठ परसेंट के बढ़िया रिटर्न दिखाई दे रहे हैं। छः महीने पहले जिन्होंने कुछ पैसा डाला उनको भी 21 परसेंट के रिटर्न यहाँ पे मिल रहे हैं, जबकि किसी कंपनी में शायद ही कोई इतने अच्छे रिटर्न्स मिल रहे हों। अट्ठाईस के प्राइस टू अर्निंग रेशियो, जबकि छोटी कंपनियां थोड़ा ज़्यादा हाई पी पे होती हैं, लेकिन अभी देखिए अट्ठाईस की पी पे है। प्राइस टू बुक वैल्यू है नाइन का। तो बढ़िया कंपनी जो लोग लंबी अवधि के लिए लेना चाहते हैं। और यही कंपनियां क्या हो जाती हैं, ये ये आठ दस गुना होने वाली नहीं है। या तो आप समझिए कि रिस्की कंपनियां छोटी कंपनियां हैं, या तो हो सकता है कि कुछ प्रॉब्लम आ जाए, अदरवाइज या हो सकता है कि ऐसी कंपनियां बीस बीस पच्चीस पच्चीस तीस तीस गुना परफॉर्म करती हैं एक लंबे समय में। तो मुझे लगता है दस साल में इसमें टेन टाइम्स तो पकड़ ही लें। तो ये एक हम अपेक्षा कर रहे हैं इन कंपनियों से कि जिस प्रकार से हम अपने PORTFOLIO कैसे बैलेंस करें कि एक कुछ कंपनियां लार्ज कैप की रखें, कुछ एक्स्ट्रा लार्ज कैप की रखें, कुछ मिड रेंज की रखें, कुछ स्मॉल कैप की, तो मिली जुली लेकिन फंडामेंटली बढ़िया कंपनियां अगर हम रखते हैं तो लंबी अवधि में बढ़िया पैसा आपको बनेगा। ये तो हमने सिर्फ आपको बताया कि 25% सी जी आर के हिसाब से आपको इतनी पूंजी के साथ इतना पैसा बनेगा, लेकिन आपने यहाँ पे जिक्र किया था एक एक स्टॉक अगर लिया जाए तो आपकी अपनी चॉइस है, आप चाहें तो large cap, mid cap, small cap की एक एक कंपनी भी ले सकते हैं, लेकिन बढ़िया कंपनी का चुनाव करना पड़ेगा। यहाँ पे हमने आज पांच कंपनियों का जिक्र किया है। समय समय पे हम अलग-अलग सेक्टर्स की अलग-अलग छोटी बड़ी हर प्रकार की कंपनियां आपके समक्ष रखते रहते हैं। तो ये रहा दोस्तों आज का वीडियो, आपको कैसा लगा आप ज़रूर इसका उल्लेख कमेंट बॉक्स में कीजिएगा। और हाँ दोस्तों, हमने Policybazaar का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दिया है, आप वहाँ पे ज़रूर विजिट कीजिएगा और वहाँ पे बहुत सारे प्लान्स हैं, आप कंपेयर कर सकते हैं अलग-अलग कंपनियों के। साथ ही आपकी जो कैपिटल वो हंड्रेड परसेंट सुरक्षित है। बहुत सारे और भी बेनिफिट्स मिल जाते हैं, जैसे कि आपको टैक्स में छूट प्राप्त होती है, साथ ही आपको एक कवर भी मिल जाता है। तो ज़रूर अगर आपकी कोई क्वेरीज भी है तो वहाँ पे पूछ सकते हैं। Thank you for watching this video friends.